Emergency drug in dialysis unit. कभी भी कोई भी कॉम्प्लिकेशन आता है, जैसे कि आप सभी को पता है Hemodialysis में जो भी पेशेंट रहते हैं उन पेशेंट को बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस होते हैं, जैसे मैंने अपने पहले के वीडियो में बताया है, लाइक उनको फीवर, चिल्स, राइगर, ये सारे प्रॉब्लम्स आते ही हैं। तो इमरजेंसी के लिए पेशेंट को और बहुत सारी चीज़ों का प्रॉब्लम होता है जिसमें हम इमरजेंसी ड्रग यूज़ करते हैं। पहले हम देख लेते हैं इमरजेंसी ड्रग में क्या-क्या हमारे पास होना चाहिए। सबसे पहला में adrenaline, atropine, noradrenaline, calcium gluconate, ये जो मेडिसिन्स हैं ये किसमें किसमें यूज़ होंगे, इनके क्या साइड इफ़ेक्ट होंगे, कितने डोज में हम देते हैं, ये सारी चीज़ों को मैं आज के टॉपिक में बताऊंगी। चूँकि ये जो लिस्ट है ये थोड़ी ज़्यादा है तो आज हम आठ से नौ ड्रग के बारे में पढ़ेंगे, फिर नेक्स्ट वीडियो में मैं बाकी के ड्रग्स को एक्सप्लेन करूंगी। जैसे इसमें देख सकते हैं sodium bicarbonate, noradrenaline, nitroglycerin जिसको एनटीजी भी बोलते हैं, सक्सिनाइल कोलिन, डोपामाइन, ऑन्डेनसेट्रॉन जो वॉमिटिंग में यूज़ होती है आपको पता ही होगा, पैरासीटामॉल, labetalol जो कि बीपी की दवाई है, Avil, Avil ब्रांड नेम है, और फेनेरामिन इसका क्या है, जेनरिक नेम है, फार्मूला है, ठीक है। इंजेक्शन डेक्सामेथासोन और बहुत सारे इंजेक्शन हैं जैसे लेसिक्स, लेसिक्स भी क्या है, ब्रांड नेम है और इसका फार्मूला क्या होता है, फ्यूरोसेमाइड होता है, है ना। और injection phenytoin sodium, sodium valproate, dextrose, जब हाइपोग्लाइसीमिया में पेशेंट चला जाता है, शुगर लेवल कम हो जाता है, तब हम डेक्सट्रोज 25%, 50% और 100 एम एल के भी लिक्विड फॉर्म में भी आते हैं, उसको भी हम देखते हैं। ट्रेक्सिनेमिक एसिड, गैस के लिए पेंटेप्राजोल, ट्रामाडोल, ये सारी मेडिसिन्स क्या है, इमरजेंसी है जो एक dialysis unit में होनी ही चाहिए और ये ICU में भी रहती है, ठीक है। देखो जैसे ये है adrenaline, इसको एम्प्यूल बोला जाता है, ठीक है, ये adrenaline का एम्प्यूल है। अब adrenaline को लाइफ सेविंग ड्रग भी बोला जाता है। क्यों बोला जाता है? क्योंकि जो adrenaline होता है ये नॉर्मली क्या है, जब एनाफाइलेटिक शॉक होता है या पेशेंट कोलैप्स करता है या एलर्जिक डिसऑर्डर जैसे ब्रोंकियल अस्थमा और अचानक से उसको एलर्जी के कारण शॉक होता है तो उस टाइम पे हम adrenaline यूज़ करते हैं। इसके अलावा कार्डियक अरेस्ट, हार्ट रेट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, ये सारी चीज़ों में यूज़ करते हैं। सुपरफिशियल अगर ब्लीडिंग हो रही है, मान लो कैथेटर है, कैथेटर से सुपरफिशियल ब्लीडिंग हो रही है, वहाँ पे भी हम उसको लगाएंगे तो ब्लीडिंग बंद हो जाती है।
इसको डायरेक्ट हार्ट मसल में दिया जाता है या तो थाई में दिया जाता है, ठीक है। एडवर्स इफेक्ट है रेस्टलेसनेस, एंजाइटी, इन्फेक्शन, ये इसके एडवर्स इफेक्ट हो सकते हैं। कॉम्प्लिकेशन किसमें नहीं देना चाहिए, है ना। तो जैसे पेशेंट हाइपोटेंसिव में है, ठीक है, हाइपर थायराइड है, एंजाइना पेक्टोरिस है बीमारी, ये तीन चीज़ें हैं, उस टाइम पे हमें adrenaline नहीं देनी है, ठीक है। उसके बाद दूसरा हम देखते हैं atropine. Atropine को कब देते हैं? It's give when patient suffering, मतलब तब दिया जाता है। ये भी एक एम्प्यूल है ना, ये भी एम्प्यूल है जब ब्रेडिकार्डिया में रहता है। ब्रेडिकार्डिया में क्या होता है, जब हार्ट रेट डिक्रीज़ हो जाता है, नॉर्मल 72 रहता है, ठीक है, जब हार्ट रेट उससे कम हो जाता है उसको ब्रेडिकार्डिया बोलते हैं। हार्ट रेट जब बढ़ जाता है तो उसको टेकीकार्डिया बोलते हैं, ठीक है। अगर सलाइवा का जो प्रोडक्शन है वो डिक्रीज़ हो रहा है उस टाइम पे हम atropine देते हैं। लास्ट ये जो रहता है ये एंटीडोट रहता है किसका, ऑर्गेनोफॉस्फेट जो जहर रहता है, जो पॉइजन रहता है, उसका एंटीडोट रहता है क्या, atropine. तो उस टाइम पे भी हम atropine का यूज़ कर सकते हैं। Then तीसरा ये देख रहे हो, ये ये क्या है तीसरा, नॉर adrenaline. मैंने पहला क्या बताया, adrenaline है ना। Adrenaline को किस क्या चीज़ के लिए बताया मैंने, हार्ट रेट को डिक्रीज़ करने के लिए, ठीक है। अब दूसरा हम देखते हैं इंजेक्शन नॉन adrenaline या डोपामाइन, ठीक है। ये जो कैटेगरी होती है इसमें ब्लड प्रेशर बहुत ज़्यादा कम है। Adrenaline और डोपामाइन का उपयोग हम तब करेंगे जब बीपी मतलब जो ब्लड प्रेशर है वो बहुत ज़्यादा कम हो गई है, लाइक नाइन्टी सिक्सटी हो गई है या फोर्टी थर्टी हो गई है। जनरली क्या होता है, जो dialysis में पेशेंट रहते हैं Hemodialysis में, उनमें दो कॉम्प्लिकेशन बहुत ज़्यादा देखी जाती है। होता है हाइपोटेंशन और दूसरा होता है हाइपोग्लाइसीमिया। तो जब पेशेंट हाइपोटेंशन, सीवियर हाइपोटेंसी में जाता है तब हम apne doctor के कंसल्ट से नॉन adrenaline या डोपामाइन को यूज़ करते हैं फॉर बीपी इंक्रीज़ के लिए। Adrenaline को कभी भी डायरेक्ट पुश नहीं करेंगे, इनको हमेशा इन्फ्यूजन फॉर्म में ही देना रहता है। डोसेस क्या होने चाहिए, कितने यूनिट में ये जाएगा, ये सारी चीज़ें आपको डॉक्टर के एडवाइस से ही करना है। नॉन adrenaline में सिस्टोलिक, डायस्टोलिक और मीन तीनों बीपी बढ़ती है। उसके बाद हम देखते हैं ये क्या है, फेनरामीन, जिसको Avil बोला जाता है, है ना। ये तो नॉर्मली यूज़ होता है किसमें, एलर्जी के लिए। ये एक एंटी हिस्टामिन ड्रग है, एंटी हिस्टामिन की कैटेगरी में आता है, जिसको हम एलर्जिक रिनिटिस या प्रोट्राइटिस ये सारे में देते हैं। जो खुजली होती है ना, खुजली होती है पेशेंट को dialysis के दौरान, उस टाइम पे हम देते हैं। ये मॉडरेटली मतलब बहुत कम सेडेटिव भी होता है। साइड इफ़ेक्ट इसका ये हो सकता है कि इसको देने के बाद पेशेंट को जो माउथ है उसमें ड्राइनेस आ जाए, उसको प्यास लगे बार बार, हेडेक हो सकता है। और चूँकि ये मॉडरेटली सेडेटिव है तो थोड़ा सा ब्लरिंग विज़न भी हो सकता है, फैटिक की प्रॉब्लम हो सकती है।
ठीक है, उसके बाद हम देखते हैं calcium gluconate. Calcium gluconate का मेनली यूज़ हम करते हैं किसमें, हमारा जो dialysis का टाइप है प्लाज्मा फेरेसिस है ना, प्लाज्मा फेरेसिस में हम मोस्टली calcium gluconate को यूज़ करते हैं। ये एक प्रकार का हार्मोन होता है। जैसे कैल्शियम आपको पता ही है, कैल्शियम क्या करता है, जो मस्कुलर ट्विचिंग होता है, क्रैम्प्स होता है, उसमें हम यूज़ करते हैं। पेशेंट अगर हाइपर कैलेमिया में है, मतलब पोटेशियम की वैल्यू अगर बढ़ गई है तो उसको क्या बोलते हैं, हाइपर कैलेमिया। कैल्शियम की कमी हो गई है उस टाइम पे हम यूज़ करेंगे। मैग्नीशियम की टॉक्सिसिटी हो गई है पेशेंट को, उस टाइम पे भी हम calcium gluconate use करेंगे। पेशेंट अगर एल्कोलिसिस में है, कैल्शियम की कमी है, कैल्शियम डेफिशिएंसी है, तब हम calcium gluconate का यूज़ कर सकते हैं। हाइपोपैराथायरॉयडिज्म हो सकता है पेशेंट को उस टाइम पे, है ना। ये काम कैसे करता है, क्या क्या काम रहता है इसका, ये ब्लड का कोएगुलेट करने में काम करता है। इसका स्ट्रक्चरल फंक्शन रहता है बोन और टीथ को बनाने के लिए। ये हमारे जो नर्व रहते हैं, मसल्स रहते हैं, उसकी एक्जिबिलिटी को कंट्रोल करने का काम करता है। तो इस प्रकार से calcium gluconate काम करता है। उसके बाद हम देखते हैं डेक्सामेथासोन। ये आप डेक्सामेथासोन का एम्प्यूल देख रहे हैं, ये भी एलर्जिक में, ये एक स्टेरॉइडल ड्रग है। डेक्सामेथासोन और Avil को साथ में दिया जाता है ताकि पेशेंट को जल्दी रिलीफ मिले। ये हाईली पोटेंट होता है, हाईली सेलेक्टिव ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स है और लॉन्ग एक्टिंग होता है। ठीक है, ये भी मैंने बताया ना अभी Avil के साथ दिया जाता है। तो Avil का उपयोग किस में होता है, एलर्जिक कंडीशन में। सेम एज it is इसका भी उपयोग किस में होगा, एलर्जिक कंडीशन में, इन्फ्लामेटरी कंडीशन में यूज़ हो सकता है। ठीक है, dosage four to twenty M G हम आई वी दे सकते हैं इसको, ये इसका डोज होता है। डेक्सामेथासोन का एम्प्यूल कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। उसके बाद हम देखते हैं डेक्सट्रोज। डेक्सट्रोज का जो एम्प्यूल रहता है, या तो क्या आते हैं, बॉटल्स भी आते हैं। ठीक है, तो एम्प्यूल्स twenty five percent, fifty percent का आता है और हंड्रेड एम एल का भी आता है। ये एम्प्यूल कुछ इस तरीके का दिखाई देता है। ठीक है, जब पेशेंट हाइपोग्लाइसीमिया में जाता है, जब उसका ब्लड शुगर लेवल बहुत ज़्यादा कम हो जाता है, उस टाइम पे हम डेक्सट्रोज देते हैं। पता कैसे चलेगा कि पेशेंट हाइपोग्लाइसीमिया में जा रहा है करके, तो वॉमिटिंग, डिजीनेस, पूरा स्वेटी हो जाएगा, पूरा पसीना पसीना हो जाएगा पेशेंट। तो टाइम पे हमें देखना है कि हाँ वो हाइपोग्लाइसीमिया में जा रहा है, तुरंत हमें उसका शुगर चेक करना है। उसके बाद हमें डॉक्टर के एडवाइस से डेक्सट्रोज को पेशेंट को पुश करना है। ठीक है, इसका एडवर्स इफेक्ट क्या क्या हो सकता है, कभी भी इसको हमें एकदम से पुश नहीं करना है। इससे क्या होता है, कभी-कभी हार्ट रेट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है या कम हो जाता है और चेस्ट में कभी-कभी पेन भी होने लगता है। इसलिए हमें ये डेक्सट्रोज को अगर हम एम्प्यूल से लिए हैं तो हमें थोड़ा स्लोली मोशन पे उसको पेशेंट को देना है। शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ की भी प्रॉब्लम हो सकती है, तो घबराना नहीं है, थोड़ी देर में पेशेंट सेटल डाउन हो जाता है। को हाइपोग्लाइसेमिया का पूरा वीडियो देखना है तो उसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है कि ये क्यों होता है, किस लिए होता है और स्पेशली dialysis के टाइम पे क्यों होता है, इसका रीज़न मैंने बताया हुआ है, तो आप उसको लिंक के डिस्क्रिप्शन में देख सकते हो। ये लास्ट हमारा आज का labetalol इंजेक्शन। labetalol भी हम किस में यूज़ करते हैं, जब बीपी बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। इससे पहले मैंने क्या बताया था, नॉन एड्रेनलिन और डोपामाइन को जब बीपी कम रहेगा तब हम यूज़ करेंगे। अभी क्या है, labetalol को हम कब यूज़ कर रहे हैं, जब बीपी बहुत ज़्यादा बढ़ गया है पेशेंट का। ये एड्रेनर्जिक एंटागोनिस्ट है और जो मैंने adrenaline और नॉन adrenaline बताया था वो एड्रेनर्जिक एगोनिस्ट ड्रग है, ठीक है। इसका यूज़ कब करेंगे, जब बीपी को हमें कम करना है, सिस्टोलिक डायस्टोलिक दोनों को, उस टाइम पे। डोजेस 20 टू 40 एम जी आई वी होता है, एवरी 10 मिनट्स में हम देख सकते हैं। साइड इफ़ेक्ट पोस्चरल हाइपोटेंशन हो सकता है और रैशेस और लीवर डैमेज होने की संभावना इसमें हो सकती है। तो हमें ये जितने भी मेडिसिन्स मैंने बताए हैं वो आपको तब यूज़ करना है जब आपके unit में जो इंचार्ज जो doctor हैं या आपके consultant हैं वो बोलेंगे उस टाइम पे, ओके।
सो, ये हमारा आज का इमरजेंसी ड्रग्स था। Thanks to all. आगे भी ऐसे ही मेरे साथ बने रहिए और आगे जो भी वीडियोस आएंगे उनको आप देखने के लिए प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिए। नेक्स्ट पार्ट में हम बाकी बचे हुए ड्रग्स को देखेंगे। So keep learning, keep growing. Thank you.